Mau police को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने 50,000 का अंतर्जनपदीय इनामिया शार्प शूटर गिरफ्तार किया। पुलिस को इनकी काफ़ी दिनों से तलाश थी। पकड़े गए अपराधी गोरखपुर, अयोध्या सहित मऊ जनपद में काफ़ी वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। वही शार्प शूटर चार नामों शैलेंद्र सिंह उर्फ मुन्नू सिंह उर्फ राहुल सिंह उर्फ रवि सिंह के नाम से जाना जाता था। यह जानकारी पुलिस अधीक्षक अनुराग आर्य ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया को दी।
17 अगस्त 2020 की रात में थाना मधुबन में पुलिस मुठभेड़ में एक शार्प शूटर और शातिर अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। इसका नाम शैलेंद्र सिंह उर्फ मुन्नू सिंह है। चार अलग अलग नामों से ये अपराध कारित करता था। शैलेंद्र सिंह उर्फ मुन्नू सिंह उर्फ राहुल सिंह उर्फ रवि सिंह। ये जनपद गोरखपुर से 50,000 का इनाम इसके ऊपर घोषित था जुलाई 2020 से। 2019 में दो हत्याओं में ये वांछित था जनपद गोरखपुर से। एक थाना बेलघाट में परचून व्यवसायी की हत्या इसके द्वारा गोली मार के की गई थी और सन 2019 में ही नवंबर 2019 में एक पेट्रोल पंप कैशियर की, जो दिन में बैंक में पैसा जमा करने के लिए जा रहा था, उसका भी गोली मार के हत्या की गई थी और उससे लगभग 10 लाख से ऊपर की रकम लूट ली गई थी। इन दोनों मुकदमों में ये वांछित चल रहा था। इसके साथ साथ 2013 में अपने ही गांव में थाना बेलघाट के अंतर्गत एक व्यक्ति की गोली मार करके हत्या इसके द्वारा कारित की गई थी। उसमें ये पहले जेल गया था, फिर जमानत हुई और जमानत के बाद जमानत निरस्त होकर उसमें भी ये वांछित अभी तक चल रहा था। इसी के साथ साथ एक और महत्वपूर्ण घटना में इसकी पूछताछ के दौरान पता चला है, सन 2017 में जनपद अयोध्या में ठेकेदारी के विवाद को लेकर एक घटना घटित हुई थी, जिसमें एक ठेकेदार को गोली मारी गई थी। उसमें भी इसका इन्वॉल्वमेंट था। उस घटना में इसको 3 लाख रुपए प्राप्त हुए थे घटना को कारित करने के लिए और उस घटना में इसका नाम रवि सिंह के नाम से प्रकाश में आया था, जो कि इसके द्वारा अपना एक फर्जी नाम वहाँ पे दिया गया था और असली नाम जो शैलेंद्र सिंह उर्फ मुन्नू सिंह है उसको छिपाते हुए फर्जी नाम पता इसके द्वारा वहाँ दिया गया, जिससे ये ट्रेस नहीं हो पाया। तो इस घटना में भी इसकी संलिप्तता प्रकाश में आई है। ये एक बहुत ही शातिर शार्प शूटर है। 50,000 रुपये का इनामिया है और इसके ऊपर 9 मुकदमे जनपद गोरखपुर से जो आपराधिक इतिहास पता चला है, 9 मुकदमे इसके ऊपर दर्ज हैं। इसके 2 अन्य साथी भी आज गिरफ्तार किए गए हैं। इनके पास से एक तमंचा और उसके साथ साथ एक ब्लैक डस्टर गाड़ी बरामद हुई है। इनसे पूछताछ में प्रकाश में आया है कि इनको पैसे की आवश्यकता थी, जिसके लिए जैसे पूर्व में पेट्रोल पंप कैशियर की हत्या कर चुके हैं, इसी प्रकार से जनपद मऊ में भी घटना कारित करने का इनका इरादा था और उसी के लिए 4-5 दिन के लिए रैकी करने और घटना कारित करने के लिए यहाँ पे आए थे, जिसके दौरान पुलिस के द्वारा इनको रोका गया। इनके द्वारा पुलिस टीम पर फायरिंग की गई, पुलिस के द्वारा जवाबी फायरिंग की गई आत्मरक्षार्थ, और उसी के दौरान इनको गिरफ्तार किया गया।
तो इनके पीछे और भी लोग हैं।
जी, हाँ, रात के 3 बजे के आसपास कल जनपद में रात को बावरिया गैंग की चेकिंग के लिए, जो क्योंकि बारिश का मौसम है उसको दृष्टिगत रखते हुए बावरिया गैंग और आपराधिक गैंग्स के मूवमेंट को लेकर चेकिंग पूरे जनपद में चलाई गई थी 1 से 3 के बीच में। उसी के दौरान पुलिस टीम के द्वारा इनको इंटरसेप्ट किया गया और लगभग 3 बजे के आसपास ये घटना घटित हुई। फॉरेंसिक टीम को तत्काल मौके पर भेजा गया और पूरे जनपद में इसको लेकर अलर्ट किया गया। टीम के द्वारा बहुत अच्छे तरीके से काम करते हुए तीनों लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनसे पूछताछ में बहुत महत्वपूर्ण तथ्य भी प्रकाश में आए हैं। 3 मोबाइल इनके पास से मिले हैं, जिसमें इंटरनेट कॉलिंग और स्पूफ कॉलिंग के भी हम लोगों को एविडेंसेस मिले हैं। हमें उम्मीद है कि इनके मोबाइल से हमें बहुत महत्वपूर्ण और भी अपराधियों के बारे में और भी घटनाओं के बारे में सुराग मिल सकते हैं। वो दौरान इन्वेस्टिगेशन हम लोग उसको आगे डेवलप।